तो फाइनली यहाँ पर अभी MIA1 तो काफे जादा एक होट सेलिंग प्रोड़क्ट था MIA की तरफ से Android One प्रोग्राम में तो जहां तक हम बात करें यहाँ पर अभी फिलाल के लिए अगर हम MIA की तरफ से बात करें तो MIA यहाँ पर उसको पूरी तरह से फुल्फिल नहीं कर रहा है Android One प्रोग्राम के तहत जहां पर अभी Android P आ जाना चाहिए MIA1 में यहाँ पर अभी भी Android Oreo में ही स्ट्रगल कर रहा है लेकिन काफी हद तक अभी MI ने इस पर वर्क आउट करके इसको बैलेंस करने की कोशिश की है तो आज एक नया अपडेट आया हुआ है MIA1 पे तो इसके बारे में हम बात करेंगे तो उम्मीद करतों आपको यह वीडियो पसंद आएगा अगर पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब किया तो अच्छी बात नहीं किया है तो कर ले क्योंकि हम ऐसे मज़ेदार वीडियो आपके लिए लाते रहेंगे तो जैसा कि यहाँ आप देख सकते हैं अभी मैं अबाउट फोन में हूँ और यहाँ पर आपको मैं दिखा दूँ कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि स्टेटस में यहाँ पर फोन नंबर सिगनल एकसेटरा यहाँ पर है तो फाइनली एमाई ने यहाँ पर एक अपडेट अभी रिलीस किया है यह कल रात आ गया है और इसका लिंक आपको नहीं मिल सकता है इंप्रूब्स दा स्टेबिलिटी ओफियर डिवाइस और अप्टिमाइज़स इस परफॉमेंस डाउनलोडिंग अपडेट्स अवर मोबाइल नेट्वर्क और यह भी तो चार्जिस होकर लगेंगे लेटेस्ट वाला और यहाँ पर कुछ बग फिक्स किये गया है तो यहाँ पर अभी हमारा फोन अपडेट हो रहा है तो मैं इस वीडियो को थोड़ा फास्ट फोरवड कर लूँ और अपडेट करने के बाद वापिस आपके पास लोटता हूँ और देखते हैं कि इसमें अपडेट कौन सा सिक्यूरिटी पैच और कुछ नया चेंजिस देखने को मिला है या नहीं हमें तो फाइनली यहाँ देख सकते हैं आपकी हमारा यह Android 1, MI A1 यहाँ पर अपडेट हो चुका है तो हमारा यह phone यहां update हो चुका है आपको दिखा देते हैं कि यहां पर आप यहाँ देख सकते हैं About Phone में हम जाते हैं सिस्टम में और यह Voilà Phone About Phone में आप देख सकते हैं कि आभी यहां पर Android 8.1.0 ही है इसमें कोई चßेंज नहीं है और Android security patch level यहाँ पर 5th August 2018 का है तो यहाँ पर security patch आपको latest मिल जाता है तो secure आपका phone और हो गया है अभी और बहतर हो गया है और bugs इसमें इंप्रूफ किये गए काफी ज्यादा stability है in terms usage में काफी ज्यादा smoothness है और ज्यादा कुछ यहाँ changes आपको देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि तो वेट करें आपको OTA update आजागा या फिर अपने settings में जाए वहाँ पर जाके system update में जाके एक वर refresh कर लें आपको शायद आगया होगा तो उम्हीद करता है जी वीडियो में दी गए जानकारी आपको पसंद आए होगी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब नदे मात्रम